चटनी एक ऐसा सब्दे है जिसे बोलने और सुनने मातर से ही मुह में पानी आ जाता है अगर यह थाली में एविलेवल हो तो भोजन की थाली का चाय का और ज़्यादा दुगना बढ़ जाता है नमस्कार दोस्तो जैमातादी कैसे हैं आप सभी लोग उम्मेद करती हूँ आप सभी लोग जहां भी होंगे स्वस्त होंगे मस्त होंगे प्रसंद होंगे तो दोस्तो आज लेकर के आई हूँ मैं चटनी की एक ऐसी रेसिपी जो आपको खाने में तो टेस्टी लगेगी ही बनाने में बहुत ही जी है और साथ में इसके स्वास्तिवर्धर गुन बहुत जादा है तो आप बने रहेगा वीडियो में बस चोटा सा वीडियो है इसे आप स्किप मत किजिएगा इसके लिए सबसे पहले ले लिया है मैंने एक टमाटर जिसे उबाल लिया है इसको इतना उबालना है कि टमाटर सॉफ्ट हो उसके बाद लिए है मैंने पालक की पत्तियां और सा तो अच्छी तरह साफ करना बहुत जरूरी है नहीं तो यह हाम फुल भी हो सकता है और उसके बाद मैंने जो टमाटर का बचा हुआ पानी है गरम उसी में इन पत्तियों को डाल दिया है अब इसे एक हलका सा उबाल दिला देते हैं जादा उबालने की कोई आवशिक्ता नहीं है पालक हमारे स्वास्ते के लिए बहुत ही फायदे मंद होता है इसमें आईरन की प्रचुर मात्रा पाई जाती है और साथ में तुलसी भी हमारे स्वास्ते के लिए बहुत ही उपयोगी बहुत ही गुणवान औसदी है यह चटनी बनाने में बहुत आसान है और समय भी बह वी लिविल हो जाती है, मैंने पालक को 10-15 मिनट तक अबाल करके निकाल लिया है और साथ में डाल दी है इसमें एक मुठी करी पत्ता. करी पत्ता भी हमारे स्वास्ते के लिए बहुत ही फायदे मंद होता है या बालों के लिए विसेश कर फायदे मंद होता है अगर आप लोगों के बाल जड़ रहे हो तो इसे अपनी डाइट में अवस्य सामिल केजेगा और ले लिया है थोड़ी सी पत्तियां मैंने पुदी ने की साथ में ले लिया है एक आधे हिंच का टुकड़ा अद्रक का और ले लिया है तीन हरी मिर्चे है एक लाल मिर्चे है दो हरी मिर्चे है ये मिर्चे ज़्यादा तीक ही नहीं है तो इसलिए मैं तीन डाल दे रही हूं आप अपने स्वात के अनुसार जरूरत के अनुसार मिर्चे को डालेगा तो इनको मैंने काट लिया है और मिक्सिंग जार में डाल दिया है साथ में ले लिए हैं मैंने ये तुलसी की पत्तियां और करी पत्ता ओबली हुई पालक इसमें से जो चीज आपके पास अपैस आब हो तो उसे आसानी से श्किप कर सकते हैं साथ में डाल दिया है मैंने ये उबला हुआ टमाटर इसका छिलका मैंने इसके नहीं किया है मतलब निकाला नहीं है तो आप अपने स्वाद के अनुसारिया जैसा आपको अच्छा लगे वो कीजेगा उसके बाद डाल दिया है मैंने इसमें थोड़ा सा गरम मसाला और स्वादा नुसार नमक थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर और इसमें जादा कोई मसाली डालने के आवसिता नहीं है क्योंकि इसे अपने आप में ये एक मसाला है तुलसी मसाला है करीपता एक मसाला है और थोड़ा सा डाल दिया है मैंने हींग जिसे खुषबू बहुत अच्छी आएगी और थोड़ा सा ये कस करके मैंने अद्रक के टुकड़े को डाल दिया है बस इसे अच्छी तरह से ग्रैंड कर लिया है बन करके चटनी बहुत बढ़िया तयार हो चुकी है अब इसमें निचोड रही हूँ मैं नीबू नीबू मेरे छोटे से हैं तो मैंने इसमें डेड़ नीबू निचोड़ा हुआ है इसको ना इस स्नुजर में भी डाल करके मतलब यह आ नहीं रहा था तो मैंने हाथ से निचोड़ा इसमें दाने डल रहे हैं इनको मैं चम्मच की सायता से अभी हटा लूँगी अगर आपका भी जल्दी बाजी में हो और सबजी नहीं बना पा रहे हो तो तब आप इस चटनी को जरूर बनाईएगा आपको बिल्कुल भी नहीं लगेगा कि आप सबजी के बिना ही खा रहे हैं इसके साथ पूरी पराठा बहुत ही स्वाधिस लगता है चम्मच की सायता से नीबू और चटनी को अच्छी दर से मिला लिया है मैंने इसे सर्व किया है अजवाइन की पकोड़ी और ब्रेड पकोड़ा के साथ तो आप भी एक बार ट्राइ किजेगा अच्छा लगे तो लाइक किजेगा शेयर किजेगा चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब किजेगा जया मता दे